नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं शिवालिका आपका स्वागत करती हूं Abhinay Maths पे। तो बच्चों, जैसे कि आप लोगों को पता है, हम लोग रोज़ सुबह इस वक्त आपके साथ कुछ GK GS के क्वेश्चंस का मॉक टेस्ट करते हैं। तो वही क्वेश्चंस आपके आज सामने हैं। आज की जो क्लास है वो है हमारी सिक्स्थ मॉक टेस्ट की क्लास। तो हम वक्त की <clears throat> देरी ना करते हुए आगे चलते हैं। कल जो हमने सेट किया था उसके बचे हुए क्वेश्चंस को आज हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। तो चलते हैं, आज का पहला प्रश्न आपका देखते हैं। तो पहले प्रश्न की ओर जा रहे हैं हम लोग और यहाँ पे चलते हैं आपका। कल हम लोगों ने कुछ 15 क्वेश्चंस अराउंड सॉल्व करे थे आपके, आज हम लोग उसके आगे के क्वेश्चंस आपके सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। चलो चलिए, तो ये रहा आज का आपका पहला प्रश्न। 1975 में हटचिनसन द्वारा किसी व्यक्ति का जनसंख्या द्वारा स्वयं के पर्यावरण के सभी पहलुओं के साथ संबंध को व्यक्त करने के लिए कौन सी अवधारणा प्रस्तावित की गई? Which concept was proposed by Hutchinson in 1957 to express the relationship of an individual or population with all aspects of its environment? Option A है आपका, ऑप्शन ए हम लोग यहाँ पे देखते हैं इकोलॉजिकल स्ट्रैटिफिकेशन यानी कि पारिस्थितिक सत्रीकरण। ऑप्शन बी है आपका इकोलॉजिकल पिरामिड, ऑप्शन सी है आपका इकोलॉजिकल सक्सेशन, ऑप्शन डी है आपका इकोलॉजिकल निशे। तो बताएं बच्चे इसका सही उत्तर क्या होगा। जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताइए कि इसका सही आंसर आपका क्या जाएगा। अगर हम इसके सही आंसर की बात करते हैं तो वो हमारा क्या होगा, ऑप्शन डी यानी कि हमारा इकोलॉजिकल निशे निकेत आपका बिल्कुल सही उत्तर जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन डी क्या है हमारे आज के प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी देख लेते हैं, इसके बारे में और क्या-क्या एक्स्ट्रा हमें पता होना चाहिए एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव व्यू से। तो यहाँ पर आपके सामने इकोलॉजिकल निशे यानी कि आपके निकेत के बारे में बता रखा है। अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो ये क्या बताता है, अ टर्म और the position of a species with an ecosystem, यानी जो आपका इकोसिस्टम है उसके अंदर किसी भी स्पीशीज़ के लिए ये टर्म यूज़ करा गया है, ठीक है बेटा। आगे चले हम लोग, it describes the inter relation of species with all the biotic and abiotic factors affecting it. ये किसी प्रजाति के उसे प्रभावित करने वाले सभी जैविक तथा अजैविक कारकों, कारकों के साथ अंत संबंध को दर्शाता है।
और नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम लोग बात करें जो है आपका इकोलॉजिकल स्ट्रेटिफिकेशन, तो ये किसी आवास की लंबवत वितरण परतों में वनस्पति की व्यवस्था है, यानी कि यह आपका एक वर्टिकल, वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन है of a habitat, arrangement of vegetation in layer. ठीक है बच्चे, आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। आगे आपका दिया हुआ है इकोलॉजिकल पिरामिड के बारे में, तो पिरामिड के बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। ये विभिन्न पोषी स्तरों पर विभिन्न जीवित जीवों के बीच संबंधों का एक ग्राफिकल प्रतिनिधि है, यानी कि ये क्या है, ग्राफिकल आपका रिप्रेजेंटेशन है रिलेशनशिप किसके बीच में, अलग अलग लिविंग ऑर्गेनिजम्स के, जो कि अलग अलग ट्रॉफिक लेवल्स पे रहते हैं। ठीक है, आगे हम लोग बात करें इकोलॉजिकल सक्सेशन की, यानी अनुक्रम की, तो यह प्रक्रिया जिसके द्वारा किसी क्षेत्र में प्रजातियों और निवास स्थान का मिश्रण समय के साथ बदलता है। तो ये क्या है, the process by which the species composition and habitat structure in an area changes over time, यानी कि जैसे कोई स्पीशीज़ है तो विद टाइम उसका हैबिटेट एरिया चेंज हो रहा हो या उसके प्रोसेसेस चेंज हो रहे हो, उसके बारे में यहाँ पे हमें बताता है। ठीक है बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। सरकारी बजट के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? Which of the following statement is false in the context of government budget? Option A है राजस्व प्रतियों के मामले में राशि वापस करने के लिए कोई भावी बाध्यता नहीं होती है। In the case of revenue receipts there is no future obligation to return the amount. Option B है भारतीय रेलवे के माध्यम से अर्जित लाभ गैर कर राजस्व का एक हिस्सा होता है। The profit earned through the Indian Railways are the part of a non tax revenue. Option C है संग्रह वसूल किया गया शुल्क और जुर्माना पूंजीगत प्राप्ति का एक उदाहरण होता है। The collected fees and fines are the example of capital receipt. Option D है ऋण की वसूली के लिए पूंजीगत प्राप्ति होती है। Recovery of loan is a capital receipt. तो बताइए बच्चे आपका इसमें क्या सही उत्तर होगा। एक बार मैं साइड हो जाती हूँ कि आपको पूरी स्क्रीन क्लियरली विजिबल हो जाए। बताएं इसका हमारा सही उत्तर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 17 है यहाँ आपके सामने। अगर हम लोग सही उत्तर की यहाँ पे बात करते हैं तो बेसिकली ये क्या है, यहाँ पर जो आपका संग्रह वसूल किया गया है शुल्क या जुर्माना पूंजीगत प्राप्ति का एक उदाहरण होता है। यानी यहाँ पे जो भी कलेक्टेड फीस या फाइन्स हैं ये किसके एग्जाम्पल होते हैं, आपके कैपिटल रिसीट के एग्जाम्पल हैं। ठीक है, किसके एग्जाम्पल्स हैं ये, आपके कैपिटल रिसीट्स के एग्जाम्पल हैं। इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं हम लोग पूंजीगत प्राप्तियाँ बारे में यहाँ पे क्या लिखा है। सरकार द्वारा जनता से लिया गया ऋण, बाजार उधार, सरकार द्वारा आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों और अन्य वित्तीय स्थान संस्थानों के उस आधार विदेशी सरकारों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से प्राप्त ऋण और पहले दिए गए ऋणों की वसूली, यानी कि loans taken by the government कहाँ कहाँ से लिए गए हैं उसकी बात करते हैं। गवर्नमेंट से कहाँ से, पब्लिक मार्केट से, पब्लिक मार्केट बोरोइंग हम लोग बोल सकते हैं। Loans taken by the government from RBI, RBI से यदि कोई लोन लिया है, कमर्शियल बैंक से यदि कोई लोन लिया है, and other financial institution loan received from a foreign government and international organisation, इन सब का रिकवरी लोन प्रीवियसली गिवन। ठीक है बच्चे, आगे बात करें केंद्र सरकार लघु बचत योजनाएं, डाकघर बचत खाते, भविष्य निधि और पीएसयू विनिवेश में शेयरों की बिक्री से प्राप्त शुद्ध प्राप्तियां हैं। ठीक है, नेट रिसीप्ट्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं from the sale of shares in public sector units, यानी कि डिस इन्वेस्टमेंट के द्वारा, स्मॉल सेविंग स्कीम्स जो हो जाती हैं आपकी, यानी कि जो हम लोग आपके पोस्ट ऑफिस में सेविंग अकाउंट्स खोलते हैं उनके द्वारा, या प्रोविडेंट फंड के द्वारा। ठीक है बच्चे, पीएफ के द्वारा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की, चल निधि समायोजन सुविधा यानी कि एलएएफ के तहत आने वाला एक साधन है जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों और उधार देता है। Under the liquidity adjustment facility which instrument is used by the RBI to lend to commercial bank? Option A है रेपो रेट यानी कि रेपो दर, ऑप्शन बी है रिवर्स रेपो दर यानी कि reverse repo rate, option C है बैंक दर यानी कि बैंक रेट, ऑप्शन डी है आरक्षित नकदी निधि अनुपात यानी कि कैश रिजर्व रेशियो। बताएं बच्चे इसका आपका सही उत्तर क्या जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन आपके सामने है, जल्दी से बताएं इसका आपका आंसर क्या जाएगा। चलो अगर इसके सही उत्तर की हम लोग बात करते हैं तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा बच्चे, वो होगा आपका रेपो रेट। ठीक है, रेपो रेट यानी कि ऑप्शन ए आपका बिल्कुल यहाँ पर सही उत्तर है। ठीक है, रेपो रेट यानी कि आपका ऑप्शन ए। अन्य दरें के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि अदर रेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। रिजर्व रेपो दर वह दर जिस पर किसी देश का केंद्रीय बैंक वाणिज्यिक बैंकों से पैसा उधार लेता है, यानी कि अगर हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं आपके रिजर्व रेपो रेट की, तो ये वो रेट है At which country central bank आपका बोरो करता है मनी किसी कमर्शियल बैंक से, ठीक है। बैंक दर की बात करते हैं, यह वह दर है जिस पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों को बिना कोई सुरक्षा रखे ऋण प्रदान करता है। यानी कि ये वो रेट है जहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपका लोन प्रोवाइड करता है कमर्शियल बैंक को बिना किसी कोलेट्रल के, बिना किसी सुरक्षा के, ठीक है। आरक्षित नकदी निधि अनुपात की अगर हम लोग बात करते हैं तो किसी बैंक की कुल जमा राशि का वह प्रतिशत जिससे उसे तरल नकदी के रूप में बनाए रखने की आवश्यकता होती है। The percentage of bank's total deposit that is required to maintain its liquid cash. ठीक है बच्चे, सेम कुछ ऐसा एक्सप्लेनेशन वाली चीज़ है नहीं यहाँ पे, सिंपल सा है आपका। क्वेश्चन नंबर 19 की हम लोग आगे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 की यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं, तो 19 क्वेश्चन के देखते हैं। शहरी स्वरोजगार कार्यक्रम और शहरी मजदूरी राज रोजगार कार्यक्रम भारत के किस गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम के दो विशेष घटक हैं? Urban self employment programme and urban wage employment programme are two special component of which poverty alleviation programme in India? Option A है स्वर्ण जयंती शहरी शहरी रोजगार योजना, ऑप्शन बी है प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, ऑप्शन सी है अंत्योदय अन्न योजना, ऑप्शन डी है ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम यानी कि रूरल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम। बताएं बच्चे इसका सही उत्तर क्या जाएगा, जल्दी से बताओ इसका सही उत्तर क्या होगा। सही उत्तर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो क्या होगा आपका, option A will be your correct answer. ये ऑप्शन ए यानी कि स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना हमारा आपका सही उत्तर होगा। ठीक है, क्या होगा हमारा आपका ये बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलो आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं स्वरोजगार योजना के बारे में यानी कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम के बारे में हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। केंद्र सरकार द्वारा संचालित स्वरोजगार योजना अपने नागरिकों को वित्तीय और शैक्षिक लाभ प्रदान करती है। यानी कि जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम है आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा रन करी जाती है और ये क्या प्रोवाइड करती है, ये प्रोवाइड करती है फाइनेंशियल एंड एजुकेशनल बेनिफिट्स अपने सिटीजन्स को। ये उन्हें स्वरोजगार के लिए प्रेरित करता है यानी कि उन्हें मोटिवेट करता है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए कि आप खुद से अपना कार्य शुरू करिए, ये उस चीज़ के लिए मोटिवेट करता है। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं आपका क्या बोल रहा है बच्चे। चलिए, सामान्य तौर पर क्रैकर, माइक्रोवेव।
पॉपकॉर्न, बटर और चिकन नगेट्स जैसे खाद्य पदार्थों में उपयोग किए जाने वाला कौन सा संश्लिष्ट एरोमेटिक कार्बनिक यौगिक है? ऑक्सीजन की उपस्थिति में होने वाले भोजन के रासायनिक अपघटन को रोकता है। Which synthetic aromatic organic compound commonly used in food like cracker, microwave popcorn, butter and chicken nuggets prevent the chemical decomposition of food in the presence of oxygen? Option A है आपका टेरिटरी ब्यूटाइल हाइड्रोक्यूनाइन, ऑप्शन बी है आपका डाई इथाइल टोलामाइड, ऑप्शन सी है आपका सोडियम हाइपोक्लोराइड और ऑप्शन डी है आपका वन फोर डाइक्लोरोबेंजीन। तो बताए बच्चे इसका आंसर आपका क्या जाएगा। इसके अगर हम लोग सही उत्तर की बात करते हैं तो आपका क्या जाएगा। बेसिकली जो खाने को आपके ऑक्सीडेशन या फिर हम लोग बोलते हैं सड़ने से बचा रहा है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, चिप्स वगैरह के पैकेट्स या जो फूड्स आप यहाँ पे देख रहे हो बटर वगैरह, इसमें क्या यूज़ करा जाता है, तो इसमें यूज़ करा जाता है आपका टेरिटरी ब्यूटाइल हाइड्रोक्यूनाइन। ठीक है, ये यहाँ पे आपका इस्तेमाल किया जाता है। चलिए आगे चलते हैं, इसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। फॉर्मूला आपके सामने लिखा हुआ है, इसे हम लोग टी बी एच क्यू भी बोलते हैं आपका। ठीक है, फॉर्मूला है C ten H fourteen O two. खाद्य परीक्षक परीक्षक है आपका, मतलब कि ये फूड प्रिजर्वेशन करता है, फूड को सड़ने से बचाता है, प्रिजर्वेटिव की तरह काम करता है। खाद्य पदार्थों में टी बी एच क्यू का उपयोग असंतृप्त वनस्पति तेलों और कई खाद्य जंतु वासा के लिए परीक्षक के रूप में किया जाता है। अगर हम लोग बात करें कहाँ कहाँ पे यूज़ किया जाता है, स्पेशली कौन से फूड प्रोडक्ट्स में यूज़ किया जाता है, तो एज अ प्रिजर्वेटिव हम लोग इसे यूज़ करते हैं अनसेचुरेटेड वेजिटेबल्स ऑयल्स में। ठीक है, इसके बाद एडिबल एनिमल फैट्स में, जो आप लोग घी वगैरह खाते हो उसके लिए भी। आगे चलते हैं, ये आयरन की उपस्थिति में भी मलिन किरण नहीं करता है और जिस पदार्थ में इसे मिलाया जाता है उसका स्वाद या गंध नहीं बदलता है। Even it does not discolour in the presence of iron. यदि यहाँ पे आयरन की भी प्रेजेंस है तब भी इसका कलर कोई चेंज नहीं होगा। ठीक है, और ये कभी भी आपके खाने के फ्लेवर या सुगंध को ख़राब नहीं करता है। अगर इसे मिलाया तो इसके मिलने का कभी पता ही नहीं चलता है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। परमाणु क्रमांक को निरुक्त करने के लिए हेनरी मोस्ले ने किस प्रतीक का उपयोग किया था? Which symbol was used by Henry Moseley to denote atomic number? M U A Z. बताएं इसका सही उत्तर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 21 है आपके सामने, जल्दी से बताइए।
चलिए अगर हम लोग इसके सही उत्तर की बात करते हैं तो आपका आंसर क्या होगा? आपका करेक्ट आंसर होगा जेड। ठीक है, हेनरी मोस्ले ने किससे डिनोट किया था? इसे जेड से डिनोट किया था। किसे? एटॉमिक नंबर को बच्चे। चलो आगे इसकी हम लोग बात करें। मोस्ले ने तत्वों के परमाणु क्रमांक के आधार पर आवर्त सारणी में पुनर्व्यवस्थित किया, यानी मोस्ले ने अरेंज किए थे एलिमेंट पीरियोडिक टेबल में, किसके अकॉर्डिंग करे थे? हमारे एटॉमिक नंबर के अकॉर्डिंग करे थे। उदाहरण की बात करें, ऑक्सीजन जो है सिक्सटीन नॉट एट, परमाणु क्रमांक इसका क्या है? आठ, और परमाणु भार है इसका सिक्सटीन। ठीक है, ऐसे ही हम लोग आपके एटॉमिक नंबर की यहाँ पे हम लोगों ने बात करी है ऑक्सीजन की। चलो बच्चे आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, प्रवस्था संक्रमण की कौन सी प्रक्रिया निष्पेषण और विप के विपरीत है? Which phase transition process is the opposite of deposition? Sublimation, fusion, condensation या इवेपोरेशन। बताइए डिपोजिशन के अगेंस्ट यानी डिपोजिशन से उल्टी आपकी कौन सी प्रक्रिया चलती है? डिपोजिशन से उल्टी आपकी कौन सी प्रक्रिया चलती है? चलिए इसके सही उत्तर की अगर हम लोग बात करते हैं तो डिपोजिशन का अपोजिट क्या होता है? सब्लिमेशन यानी कि ऊर्ध्वपातन। सब्लिमेशन यानी कि ऊर्ध्वपातन। ठीक है बच्चे, अगर यहाँ पे हम लोग बात करें द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था में सीधे गैस में बदलने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं। यानी the process of changing directly from solid to gas without passing through the liquid state is called sublimation. जब भी कोई सब्सटेंस आपका डायरेक्टली सॉलिड से गैस में बदल जाता है बिना पास हुए किसी लिक्विड फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में नहीं बदलता वो, इस प्रकार की प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं? सब्लिमेशन बोलते हैं, यानी कि ऊर्ध्वपातन बोलते हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल्स आपको पता होने चाहिए, जैसे कि अमोनियम क्लोराइड N H four C L. इसके अलावा बात करें तो आयोडीन भी आपका सब्लिमेशन शो करता है बच्चे। कैम्फर, कपूर जो आप लोग यूज़ करते हो, नेफ्थलीन बॉल्स जो हम लोग अपने कपड़ों में रखते हैं कि कीड़े मकोड़े स्मेल ना आ जाए सर्दियों के टाइम पे, ड्राई आइज यानी कि ये क्या है आपकी सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे। कार्बन के अपरूपों के संबंध में असंगत शब्द की पहचान कीजिए। Identified the inconsistent term regarding the allotropes of carbon. Buckminster fullerenes, graphite, tungsten या डायमंड। तो इसमें से कौन सा आपका कार्बन का एलोट्रॉप नहीं है, यानी कार्बन की कोई भी प्रकार की फॉर्म नहीं है। इसकी यदि हम लोग बात करते हैं तो इसका सही उत्तर क्या आ जाएगा आपका? ऑप्शन सी टंगस्टन आपका सही उत्तर होगा। ठीक है, क्या होगा आपका सही उत्तर? टंगस्टन हमारा सही उत्तर होगा। ठीक है, बाकी जो बकमिनिस्टर फुलरेन्स और ग्रेफाइट और डायमंड क्या हैं आपके, सारे कार्बन के आपके एलोट्रॉप्स हैं। कार्बन अपनी संयोजकता के कारण कई अपरूप बनाने में सक्षम है। ठीक है, यानी कि अलग अलग प्रकार के रूप बना सकता है। किस वजह से? क्योंकि ये क्या कर सकता है, संयोजकता इसकी बहुत अच्छी है, इसके जो कॉम्बिनेशन वैलेंसी जो होती है वो काफ़ी अच्छी चलती है। ठीक है, बकमिनिस्टर फुलरेन्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे कार्बन के सिक्स एटम आके सी सिक्सटी नाम का आपका प्रॉपर मॉलिक्यूल बनाते हैं। ये एक गोलाकार कार्बन अपरूप है जहाँ सिक्सटी परमाणु सॉकर बॉल के समान ज्यामिति में पेंटागन और हेक्सागोन में संकलित हो जाते हैं। ठीक है, यानी कि इसकी जो अरेंजमेंट होती है वो कैसी होती है, स्फेरिकल होती है। ऐसा लगता है कि जैसे कि आपकी कोई सॉकर बॉल हो ज्योमेट्री में। और अरेंज कैसे होते हैं ये, पेंटागन या फिर हम बोल सकते हैं हेक्सागोन के सिमिलर पैटर्न में ये आपके अरेंज्ड होते हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्व हेक्सामेरिक रूप में इंसुलिन के संश्लेषण, भंडारण और स्राव के साथ साथ इंसुलिन की घटनात्मक अखंडता में एक स्पष्ट भूमिका निभाता है? Which essential micronutrient plays a distinctive role in the synthesis, storage and secretion of insulin uh, in its hexameric form as well as maintaining the structural integrity of the insulin? Option A है जिंक, ऑप्शन बी है फ्लोराइड, ऑप्शन सी है सेलेनियम और ऑप्शन डी है फास्फोरस। बताएं बच्चे इसका आपका सही उत्तर क्या होगा, जल्दी से बताएं इसका सही उत्तर क्या होगा। चलिए अगर हम लोग इसके सही उत्तर की बात करते हैं तो आपका जो करेक्ट आंसर जाएगा वो क्या जाएगा बच्चे, करेक्ट आंसर जाएगा हमारा ऑप्शन ए जिंक। ठीक है, your correct answer will be option A zinc. चलिए, सूक्ष्म पोषक तत्व विटामिन और खनिज हैं जिनके शरीर को बहुत कम मात्रा में आवश्यकता होती है। यानी जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, सूक्ष्म तत्व जब तत्व जो वो क्या होते हैं, विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं आपके, जिनकी हमारी बॉडी के द्वारा बहुत ही कम अमाउंट में ज़रूरत होती है। हमारे शरीर में कुछ सूक्ष्म पोषक तत्वों की भूमिका क्या होती है उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। फ्लोराइड दंत क्षय यानी कि दांत क्षय की शुरुआत को प्रग और।
प्रगति को रोकता है और नई हड्डियों का निर्माण को उत्तेजित करता है। यानी कि जो फ्लोराइड हम लोग लेते हैं, ये आपका एक प्रकार का मिनरल है, ये इनिशिएट करता है प्रोग्रेशन ऑफ डेंटल कैरीज, यानी कि दांतों से जुड़ी हुई बीमारियों को इनिशिएट करता है और साथ ही साथ हमारी नई हड्डियों की फॉर्मेशन में भी हेल्प करता है। सेलेनियम की बात करें तो ये प्रजनन, थायराइड हार्मोन, चयापचय और डीएनए संश्लेषण में और साथ ही साथ ऑक्सीडेटिव क्षति और संक्रमण के सुरक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है बच्चे, यानी सेलेनियम क्या करता है, सेलेनियम एक रोल प्ले करता है प्रोडक्शन, थायराइड हार्मोन का प्रोडक्शन, मेटाबॉलिज्म करने में, डीएनए सिंथेसिस करने में और प्रोटेक्शन ऑफ ऑक्सीडेटिव डैमेज या इन्फेक्शन से हमें प्रोटेक्ट करता है। फास्फोरस की बात करते हैं तो ये कंपोनेंट हमारी दांत, हड्डियाँ, डीएनए और आरएनए की क्या करता है, बनाने में सहायता करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 पे आते हैं। ऊतकीय परीक्षण के लिए कोशिका द्रव्य लाल रक्त कणिकाओं, कोलेजन और पेशी तंतुओं को आरंभ अभिरंजित करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला उत्क्रमणीय प्रतिदीप्तशील लाल अम्लीय रंजक निम्नलिखित में से कौन सा है? Which of the following is a reversible fluorescent red acidic dye used to stain cytoplasm, red blood cell, collagen and muscle fiber for tissue testing? Option A है इओसिन, ऑप्शन बी है सैफरिन, ऑप्शन सी है क्रिस्टल वायलेट और ऑप्शन डी है एलिजरिन। बताइए इसका सही उत्तर क्या जाएगा बच्चे आपका। चलिए अगर हम लोग इसके सही उत्तर की बात करते हैं तो हमारा सही उत्तर क्या जाएगा, ऑप्शन ए इओसिन आपका बिल्कुल सही आंसर जाएगा। ठीक है, इओसिन क्या है बच्चे आपका सही उत्तर है। चलिए इओसिन के बारे में बात करें तो ये एक एसिड डाई है जो साइटोप्लाज्म, मांसपेशी और संयोजी ऊतक को गुलाबी तथा नारंगी के विभिन्न रंगों में रंग देती है। ठीक है, ये ध्यान रहेगा आपको। सेफ्रिन की बात करें तो ये कैसा है आपका, लिपोफिलिक धनायनित डाई है जो सक्रिय माइटोकॉन्ड्रिया में आंतरिक नकारात्मक क्षमता के अनुसार माइटोकॉन्ड्रिया में जमा हो जाता है। यानी कि ये कैसा है आपका, लिपोफिलिक कैटायनिक डाई है जो आपका एक्यूमुलेट होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। डिपेंड किस पे करता है, इंटरनल नेगेटिव पोटेंशियल पे डिपेंड करता है ये आपका। ठीक है, एलिजरिन की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका फॉर्मूला आपका होता है C fourteen H eight O four. यह एक कार्बनिक यौगिक है जिसका उपयोग पूरे इतिहास में एक प्रमुख लाल रंग के रूप में किया गया था, मुख्य रूप से कपड़े की रंगाई के लिए। किस लिए किया जाता है इसे? कपड़े की रंगाई के लिए किया गया था और पूरे इसको यूजुअली किसके लिए यूज़ किया जाता था? एक अच्छा रेड कलर प्रोवाइड करने के लिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की हम लोग बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य महाराष्ट्र राज्य का लोक नृत्य है? Which of the following is a folk dance of Maharashtra state? Option A Ghoomar, option B Bhangra, option C Garba, option D है आपका ढांगारी गाज। बताइए इसका सही उत्तर क्या जाएगा आपका? जल्दी से बताएं बच्चे, इसका सही उत्तर आपका क्या जाएगा? चलिए इसके अगर हम लोग सही उत्तर की बात करते हैं तो हमारा सही उत्तर है आपका ऑप्शन डी घंगरी गाज आपका यहाँ पर सही उत्तर है। ठीक है, यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कुछ स्टेट्स और उनके डांसेस के बारे में, कौन सा स्टेट कौन सा यहाँ पे डांस परफॉर्म करता है। फोक डांसेस की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। चलिए कुछ हम स्टेट्स और उनके फोक डांसेस की बात करते हैं। तो जैसे आपको सामने दिख रहा है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के कौन कौन से आपके फोक डांसेस होते हैं ये हम लोग देख लेते हैं। लावनी होता है, लावनी के अलावा हमारा पोवाड़ा डांस होता है, इसके अलावा आपका कोली यहाँ का डांस है और वाघ्या मुराली भी यहाँ का आपका फोक डांस है। गुजरात की अगर हम लोग बात करते हैं तो डांडिया रास शायद आप लोग कर खेलते होंगे नवरात्रियों के टाइम पे, टिप्पणी, इसके अलावा भवाई, गरबा और आपका डांग, ये क्या है आपके कुछ गुजरात के फोक डांसेस है। राजस्थान की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे क्या क्या हो गया, घूमर, घूमर के अलावा भवाई और आपका कालबेलिया और साथ ही तेरह ताली। ठीक है, पंजाब की बात करते हैं तो पंजाब में देखा जाता है भंगड़ा, गिद्धा, लुद्दी और साथ ही साथ झूली। ये कुछ आपके फोक डांसेस की यहाँ पे हम लोगों ने बात करी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे आते हैं बच्चे। निम्नलिखित में से किस संगीतकार को प्रसिद्ध बैंड द बीटल्स के साथ कोलैबोरेट करने का श्रेय दिया जाता है? Which musician is credited with collaborating with the famous band the Beatles? Option A है पंडित कुमार गांधर्व, ऑप्शन बी है आपका पंडित भीमसेन जोशी, ऑप्शन सी है आपके पंडित रविशंकर, ऑप्शन डी है पंडित शिव कुमार शर्मा। बताइए इनका सही उत्तर क्या जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है आपके सामने, जल्दी से बताएं यहाँ पे सही उत्तर आपका क्या जाएगा बच्चे।
चलिए इसके सही उत्तर की अगर हम लोग बात करें तो सही उत्तर है आपका ऑप्शन सी पंडित रविशंकर। ठीक है, क्या है आपका सही उत्तर? पंडित रविशंकर यहाँ पे आपका बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए इनके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। भारतीय संगीतकार और संगीतज्ञ और भारतीय शास्त्रीय वाद्य सितार के विश्व लोकप्रिय बनने बनाने के लिए जाने जाते हैं। Indian musician composer known for popularising Indian classical instrument, जैसे कि आपका सितार, वर्ल्ड वाइड इन्होंने इसे क्या करा है, आपका पॉपुलराइज किया है। पुरस्कार कौन कौन से मिले हैं? तो भारत रत्न मिला था आपका 99 में, इसके अलावा पद्म विभूषण मिला था 1981 में, पद्म भूषण मिला था 1967 में, संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार मिला था 1962 में, संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप में पुरस्कार मिला था 1975 में, कालिदास सम्मान मिला था 1987 टू 88। ये सारे अवार्ड्स इन्हें मिल चुके हैं। ठीक है, वे ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय थे, यानी इन्हें सब जो पहले भारतीय जिन्हें ग्रैमी पुरस्कार मिला था वो कौन थे आपके? पंडित रविशंकर जी थे। द बीटल्स की अगर हम लोग बात करें, इंग्लिश रॉक बैंड की स्थापना ये हुई थी आपकी 1960 में। कहाँ पे हुई थी ये? लीवरपूल में की गई थी। ठीक है बच्चे, 1960 में लीवरपूल में की गई थी। क्वेश्चन नंबर 28 आपका, निम्नलिखित में से कौन सी प्रदर्शन श्रेणी गुरु केलुचरण महापात्र और गुरु केलुचरण महापात्र युवा प्रतिभा सम्मान में संबंधित है? Which performance category is associated with the Guru Keli Kelucharan Mohapatra award and Guru Kelucharan Mohapatra Mohapatra Yuva Pratibha Samman? Option A है Manipuri dance and music, option B है Odissi dance and music, option C है Maharashtra dance and music, option D है कर्नाटका डांस एंड म्यूजिक। तो बच्चे यहाँ पे आपका सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 28 की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 28 की आपके सामने बात हो रही है, जल्दी से बताइए यहाँ पे आपका सही उत्तर क्या होगा। यहाँ पे सही उत्तर की बात करें तो आपका क्या आ जाएगा? ऑप्शन बी यहाँ पे सही जाएगा, यानी कि उड़ीसी नृत्य और संगीत, उड़ीसी डांस एंड म्यूजिक क्या है आपका बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है बच्चे, गुरु केलुचरण महापात्र पुरस्कार की हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो इनकी स्थापना वर्ष 1995 में श्री रतिकांत महापात्रा द्वारा नृत्य, संगीत, सिनेमा और रंगमंच के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए व्यक्ति को मान्यता प्रदान करने के लिए की गई थी। ठीक है, पुरस्कार में कितनी राशि दी जाती है आपकी? तो आपका एक लाख रुपए से उन्हें नवाजा जाता है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की हम लोग बात कर रहे हैं। चेतियागिरी विहार महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जाता है? In which state is the Chetiagiri Vihar festival held? Option A है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन बी है त्रिपुरा, ऑप्शन सी है तेलंगाना, ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश। तो ये कौन से स्टेट में किया जाता है? अगर हम लोग इसकी बात करते हैं तो सही उत्तर है आपका मध्य प्रदेश। राज्य और उनके त्यौहार के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। हिमाचल प्रदेश में हल्दा, माघी, ढुंगरी, उसके बाद आपका लदा लदारचा, चेत, कुल्लू, दशहरा, ये सब कहाँ पे बनाए जाते हैं? हिमाचल प्रदेश में बनाए जाते हैं। त्रिपुरा की अगर हम लोग बात करते हैं तो खारची, खेर एंड गैरा जैसे यहाँ पे फेस्टिवल बनाए जाते हैं। तेलंगाना की अगर हम लोग बात करते हैं तो बथुकामा, इसके अलावा बोनालू, मेडाराम और जतारा जैसे फेस्टिवल यहाँ पे बनाए जाते हैं। पश्चिम बंगाल की बात करें तो दुर्गा पूजा, पोयला एंड बैसाख यहाँ पे आपके सेलिब्रेट करे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी आज का आखिरी प्रश्न है आपका, इसके बारे में देखते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार भगवान महावीर स्वामी की जयंती किस महीने में मनाई जाती है? According to the Hindu calendar in which month is the birth anniversary of Lord Mahavira celebrated? Chaitra, Kartik, Magh या फिर आपका वैशाख। बताइए इसका सही उत्तर हमारा क्या जाएगा? अगर सही उत्तर की बात करते हैं तो हमारा ऑप्शन ए चैत्रा आपका बिल्कुल सही आंसर है। हिंदू कैलेंडर उनके त्योहारों की हम लोग यहाँ पे बात करते हैं। चैत्र, उगादी, गुड़बी पड़वा, रामनवमी और हनुमान जयंती जैसे फेस्टिवल्स यहाँ पे बनाए जाते हैं। वैशाख की बात करें तो परशुराम जयंती, अक्षय तृतीया यहाँ पे सेलिब्रेट होती है। ज्येष्ठ की बात करें तो गायत्री जयंती, गंगा दशहरा यहाँ पे होता है। आषाढ़ की बात करें तो गुरु पूर्णिमा, जगन्नाथ यात्रा आषाढ़ के महीने में की जाती है। श्रवण की बात करें तो नाग पंचमी, रक्षाबंधन यहाँ पे सेलिब्रेट होता है। और भाद्रपद की बात करें तो कृष्ण जन्माष्टमी, गणेश चतुर्थी, उसके अलावा हरिता लिका तीज यहाँ पर सेलिब्रेट की जाती है। ठीक है बच्चे, तो चलिए आज के लिए बस आपके इतने ही प्रश्न। कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी सुबह नौ बजे। जब तक कि रिवाइज़ करें, अच्छे से याद करें। कल दोबारा मिलते हैं आपसे। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।